मैं बताऊं कि यहां पर जो सत्रह बी सेवनटीन मथुरा रोड पे manish sisodia deputy chief minister जो हैं, इनके इस सरकारी आवास के अलावा उन्नीस और जगहों पर एक साथ रेड की गई थी और अंदर की तस्वीरें हम आपको दिखाते हैं। देखिए CBI, आप सामने स्पष्ट देख सकती हैं कि CBI की टीम अंदर पहुंची हुई है और आठ से साढ़े आठ बजे के बीच ये CBI की टीम यहां पर पहुंची थी। और जब CBI की टीम यहां पर पहुंची उसके बाद मुख्यमंत्री मनीष, उप मुख्यमंत्री manish sisodia ने खुद ट्वीट कर इसकी जानकारी दी और उन्होंने कहा कि CBI की, अ, जो टीम है उसका स्वागत है और साथ-साथ उन्होंने कटाक्ष भी किया कि दिल्ली में शिक्षा यानी जो शिक्षा मंत्री खुद manish sisodia और साथ-साथ उन्होंने स्वास्थ्य का भी जिक्र किया। जो सत्येंद्र जैन थे उनका कहना है कि शिक्षा के अच्छे काम को रोका नहीं जा सकता। ये कटाक्ष इनके द्वारा किया गया था। हालांकि CBI की टीम लगातार उन्नीस जगहों पर वो छापेमारी करके जो तमाम सबूत है वो जुटाने की कोशिश कर रही है। ये जो आरोप लगे थे एक्साइज एक्ट को लेकर के घोटाले का, उनके तहत ये पूरी कार्रवाई CBI के द्वारा की जा रही है। करीब एक घंटा हो गया है CBI को टीम को यहां पर पहुंचे हुए। नेहा, लगातार अंदर छानबीन जारी है। अभी तक CBI की तरफ से कोई आधिकारिक बयान नहीं आया है, लेकिन टीम अंदर लगातार काम कर रही है। अब ये देखना होगा कि क्या कुछ निकल करके CBI को मिलता है, क्या कुछ निकल करके इन रेड से आता है और क्या सबूत या सुराग जिनकी तलाश में CBI की टीम निकली है उनके हाथ क्या कुछ लगता है। इस बीच इस बात के अंदेशा पहले से ही था कि CBI की टीम रेड कर सकती है और उसके बाद आज देखिए सुबह सुबह की टीम जो है शुक्रवार की सुबह तकरीबन आठ से साढ़े आठ बजे के बीच जो सरकारी आवास है यहां पर CBI की टीम आप पहुंचती है। देखिए सामने जो आपको जो रूम दिख रहा है, जो यहां CBI के कर्मचारी दिख रहे हैं, ये दरअसल बाहर का ऑफिस है। यहां पर भी देखिए CBI के जो कर्मी हैं उन्होंने जो जैकेट पहन रखी है उस पर भी CBI लिखा है। हालांकि इसके अलावा जो अंदर की तरफ है CBI की टीम पूरी तरीके से अंदर की तरफ भी मौजूद है और जो दोनों गेट हैं नेहा, जो मेन गेट है उनको बंद कर दिया गया है, यानी कोई भी अंदर या बाहर अब नहीं आ, आ जा सकता। और इसके अलावा इस रेड की जानकारी खुद दी गई थी manish sisodia के द्वारा और इसके बाद आम आदमी पार्टी की तरफ से और इसके अलावा जो बीजेपी है उनकी तरफ से, दोनों तरफ से तीखी प्रतिक्रियाएं आने लगी, राजनीतिक प्रतिक्रियाएं आने लगी। लेकिन अब ये देखना होगा कि यहां से क्या कुछ निकल के आता है, क्योंकि आप सामने तस्वीरें नेहा साफ तौर पे देख सकती है कि CBI की जो टीम है वो जो मेन ऑफिस है, जो बाहर का ऑफिस है, वहां पर उनकी टीम मौजूद है। तो लगातार हलचल जारी है, सभी की निगाहें इस वक्त manish sisodia के घर पे हैं, जहां पर CBI की टीम मौजूद है और वो तमाम जो दस्तावेज, जो कागजात हैं उनकी यहां पर छानबीन कर रहे हैं।